सो हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। गाइज आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फोन के कीबोर्ड का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने अपने फोन के कीबोर्ड का बैकग्राउंड चेंज कर रखा है, जो कि देखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। सेम इसी तरह आप भी अपने फोन के कीबोर्ड का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो, वहां पे आप अपना फोटो सेट कर सकते हो। और गाइज मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कैसे आप अपने फोन में हिंदी में टाइपिंग कर सकते हो, क्योंकि गाइज हिंदी में टाइप करना काफी ज्यादा टफ होता है, काफी ज्यादा टाइम लगता है। इस वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिसको आप यूज करके काफी फास्ट आप हिंदी में टाइप कर सकते हो। सिंपली गाइज आपको यहां पे इंग्लिश में टाइप करना होगा और आपके जो वर्ड्स होंगे वो ऑटोमेटिक हिंदी में कन्वर्ट होते जाएंगे, ठीक है। इसके साथ में गाइज मैं आपको यह भी बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फोन के कीबोर्ड को चेंज कर सकते हो। गाइज इन सभी ट्रिक्स के बारे में आपको जरूर जानना चाहिए, क्योंकि गाइज जो कीबोर्ड होता है वो काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है फोन का, ठीक है। आपको हमेशा ये काम आएगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब गाइस चलिए मैं आपको सबसे पहले ये बताता हूं कि कैसे आप अपने फोन के कीबोर्ड का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। गाइस इसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है जी बोर्ड, और गाइज ये वाला कीबोर्ड आपको यहाँ पे मिल जाएगा, लेकिन इंस्टॉल का ऑप्शन नहीं आएगा। अगर गाइज यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन मिलता है तो आपको सबसे पहले इसको अपडेट कर लेना है। यहाँ पे मैंने इसको अपडेट कर रखा है, इसलिए यहाँ पे ना तो अपडेट का ऑप्शन आ रहा है ना ही इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है, क्योंकि गाइज जो जी बोर्ड कीबोर्ड होता है वो ऑलरेडी सभी फोन में इंस्टॉल्ड होता है, ठीक है, प्री इंस्टॉल्ड होता है। जब आप फोन को खरीदते हो तो उसके साथ में जी बोर्ड हमें मिलता है, ठीक है। अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको बैकग्राउंड को चेंज करना है। सिंपली आपको कीबोर्ड को ओपन करना है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने कीबोर्ड को ओपन कर दिया, ठीक है। अब आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा थीम का, आपको इस पे क्लिक करना है। और गाइज यहाँ से आप बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आपको काफी सारे बैकग्राउंड मिल जाएंगे। अगर गाइज आप प्लेन बैकग्राउंड यूज करना चाहते हो तो आप यहाँ से प्लेन कलरफुल बैकग्राउंड को यूज कर सकते हो। यहाँ पे आपको ये नेचर वाले बैकग्राउंड मिलेंगे, जो भी आपको पसंद आए आप उसको यूज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल कलर बैकग्राउंड दिया गया है। इसके बाद आपको यहाँ पे नेचर मिलता है और यहाँ पे आपको लास्ट में कलरफुल बैकग्राउंड मिलेगा, ठीक है। अलग अलग कलर्स के मिलेंगे, जो भी आपको पसंद आए आप उसको यूज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे नीचे आपको डार्क भी मिल जाएगा। सिंपली आपको इसको डाउनलोड करना होगा और बैकग्राउंड में सेट करना होगा। तो चलिए मैं आपको एक सेट करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए कि मुझे ये रेड कलर सेट करना है, बैकग्राउंड को रेड करना है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो बैकग्राउंड है कुछ इस तरह लगेगा। आपको सिंपली यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है और ये अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हम इसको कट कर देते हैं। इसके बाद गाइज अगर आप अपना फोटो सेट करना चाहते हो तो सिंपली आपको यहाँ पे डिफॉल्ट पे क्लिक करना होगा और आपके फोन की गैलरी ओपन हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ से आपको उस फोटो को सेलेक्ट करना है जिसको आप बैकग्राउंड में सेट करना चाहते हो। जैसे मान लीजिए कि मुझे ये दूसरा वाला फोटो सेट करना है तो इस पर हम क्लिक करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह का फोटो बैकग्राउंड में सेट होगा। आप यहाँ से इसको अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हो, सेट भी कर सकते हो। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। इसके बाद गाइज आपको ब्राइटनेस को एडजस्ट करना होगा, कितना ब्राइट आप बैकग्राउंड को रखना चाहते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस तरह बैकग्राउंड को एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। जैसे यहाँ पे कम कर दोगे तो बैकग्राउंड कम दिखेगा, अगर आप ज़्यादा कर दोगे तो बैकग्राउंड यहाँ पे ज़्यादा दिखने लगेगा। तो इस तरह गाइज आप इसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे डन पे क्लिक करना है। अब गाइज आपको इसको अप्लाई कर देना है। तो यहाँ पे हमने इस फोटो को कीबोर्ड पे अप्लाई कर दिया है। अब हम बैक आते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये वाला फोटो बैकग्राउंड में सेट हो चुका है, जो कि देखने में काफी ज्यादा मजेदार लग रहा है। इस तरह गाइज आप बहुत ही आसानी से कीबोर्ड का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। अब गाइज चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने फोन में हिंदी में टाइपिंग कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि गाइज हिंदी में टाइप करना काफी ज्यादा टफ होता है। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक कीबोर्ड की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। सिंपली आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहां पे टाइप करना है गूगल इंडिक कीबोर्ड। ये जो एप्लीकेशन है ये गूगल का एप्लीकेशन है, ठीक है। दोस्तों आपको सिक्योरिटी का बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। ये जो कीबोर्ड है ये गूगल का ऑफिशियल कीबोर्ड है। सिंपली आपको यहाँ पे टाइप करना है गूगल इंडिक कीबोर्ड। आप यहाँ पे देख सकते हो पहले नंबर पे आ चुका है, हम इस पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है और आप यहाँ पे देख सकते हो ये गूगल का ऑफिशियल एप्लीकेशन है। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इसको यूज करना है, ठीक है। गाइज सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके कुछ परमिशन अलाउ करने होंगे, आपको परमिशन को अलाउ कर देना है, ठीक है। अब हम व्हाट्सएप को ओपन करते हैं। गाइज यहाँ पे हमने व्हाट्सएप को ओपन कर लिया है, ठीक है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे इंग्लिश दिख रहा होगा, इंग्लिश लिखा है। आपको सिंपली यहाँ पे लॉन्ग टच करना होगा। जब आप यहाँ पे लॉन्ग टच करोगे तो कीबोर्ड चेंज करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप अपने फोन के कीबोर्ड को बहुत ही आसानी से चेंज कर सकते हो, क्योंकि गाइज काफी सारे लोग ये बताते हैं कि आप सेटिंग से जाके कीबोर्ड को चेंज कर सकते हो। गाइज अब आप यहाँ से भी कीबोर्ड को चेंज कर सकते हो। सिंपली आपको यहाँ पे टच करना होगा। जितने भी कीबोर्ड आपके फोन में इंस्टॉल्ड होंगे आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे, ठीक है। जिस भी कीबोर्ड को आप यूज करना चाहते हो आप उस पर क्लिक करके उस कीबोर्ड को यहाँ से यूज कर सकते हो, ठीक है। इसके साथ में गाइज आप एक और तरीके से अपने फोन के कीबोर्ड को चेंज कर सकते हो। गाइज आपको यहाँ पे नीचे कीबोर्ड का सिंबल मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा और आपके फोन में जितने भी कीबोर्ड इंस्टॉल होंगे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। जिस भी कीबोर्ड को आप यूज करना चाहते हो आपको उस पर टिक करना होगा और वो कीबोर्ड सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि मुझे ये गूगल इंडिक कीबोर्ड यूज करना है तो यहाँ पे हम इस पर टिक करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो कीबोर्ड है वो चेंज हो चुका है, ठीक है। अब गाइज आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे इंग्लिश, यहाँ पे हिंदी, ठीक है। इस कीबोर्ड से आप हिंदी में बहुत ही आसानी से टाइपिंग कर सकते हो फास्ट, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करना है। अब दोस्तों यहाँ पे हम टाइप करते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि हमें टाइप करना है हेलो, तो आप यहाँ पे देख सकते हो हेलो टाइप हो गया, आप कैसे हो। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो हमने इंग्लिश में टाइप किया, हमारे जो वर्ड्स हैं वो ऑटोमेटिक हिंदी में कन्वर्ट हो गए, ठीक है।
तो दोस्तों इस तरह आप बहुत ही आसानी से गूगल इंडिक कीबोर्ड को यूज करके फास्ट टाइपिंग कर सकते हो। और गाइज आप यहाँ से कीबोर्ड को चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो कीबोर्ड का ऑप्शन आ गया। अगर हमें जी बोर्ड यूज करना है तो हम यहाँ पे जी बोर्ड पे टिक करते हैं तो हमारा जी बोर्ड ओपन हो गया, ठीक है। इस तरह गाइज आप कीबोर्ड को यूज कर सकते हो। इसके बाद गाइज अगर आपको हिंदी में टाइप नहीं करना है, आप इंग्लिश में टाइपिंग करना चाहते हो तो आप कोई भी कीबोर्ड यूज कर सकते हो, ठीक है। मान लीजिए कि हमें इंग्लिश में टाइप करना है तो गाइज यहाँ पे आपको काफी सारे कीबोर्ड मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हम गूगल इंडिक कीबोर्ड को सेलेक्ट करते हैं और हमें गूगल इंडिक कीबोर्ड से ही इंग्लिश में टाइप करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इंग्लिश पे क्लिक करना होगा तो आप यहाँ से इंग्लिश में टाइप कर पाओगे, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे हम टाइप करते हैं इंग्लिश में हेलो, तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये इंग्लिश में टाइप होने लगा, ठीक है। इस तरह गाइस आप अपने फोन के कीबोर्ड के बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हो, हिंदी में टाइपिंग कर सकते हो और गाइस कीबोर्ड को बहुत ही इजीली चेंज कर सकते हो। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो यार, चैनल पे नए आए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन रिलेटेड, नए नए ट्रिक्स रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।